Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं मोनिका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। तो हम लोग हैं शिमला में, जैसा कि आप लोगों को पता ही है। तो हमने, मैंने सोचा था कि शिमला जाके मैं डेली कहीं अच्छी अच्छी जगह जाऊंगी और वीडियोस बनाऊंगी और आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। पर यहाँ आके सब कुछ उल्टा हो गया है। जिस दिन से हम आए हैं उस दिन से इतनी तेज़ बारिश हो रही है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश होती है और थोड़ी देर मौसम ठीक होता है, फिर पता ही नहीं लगता कब ठीक है और कभी भी एकदम से बारिश हो जाती है। तो संडे को जिस दिन हम आए थे उस दिन नानी के यहाँ गए, रात को आए। नेक्स्ट डे मामू के यहाँ गए, रात को आए। उससे नेक्स्ट डे हमने सोचा था एडवांस स्टडी में जाऊँगी और अच्छी अच्छी वहाँ पे जो है आप लोगों को दिखाऊँगी वहाँ क्या क्या है। तो ऐसा हमने सोचा था। सुबह से मौसम साफ़ था और हम लोग तैयार हुए। जैसे ही हम लोग तैयार हुए, बाहर निकले, घर से बाहर कदम रखा और बूंदाबांदी शुरू हो गई। तो हमने सोचा थोड़ा ऐसे ही है, ज़्यादा नहीं होगी। तो थोड़ा आगे चले, हम लोग टैक्सी में बैठे ही थे और उसके बाद इतनी तेज़ बारिश हुई, ऐसे लग रहा था बाल्टियाँ भर भर के कोई ऊपर से गिरा रहा है, इतनी तेज़ बारिश हुई। हम लोग सारे भीग गए, बच्चे भी थे, मैं और मेरी सिस्टर। फिर हम उसके बेटे को लेकर हम वैसे ही वापस आ गए और हम लोग इतनी ठंड लग रही थी, बहुत मुश्किल हो गया। एक तो वैसे ही मौसम चेंज हो गया है, रामपुर में गर्मी है और यहाँ आके ठंड। तो मैंने कहा, मैं डर गई थी, मैं कहा बच्चे बीमार ना हो जाए। तो उसके बाद उससे अगले दिन, मतलब पिछले कल, हम लोग कहीं नहीं गए, मौसम ख़राब था, प्लान था। शाम के टाइम मौसम साफ़ हुआ, फिर उसके बाद तो फिर शाम को मुश्किल हो जाता है रात को बच्चों के साथ। तो फिर आज हमने क्या सोचा, आज सुबह से ही मौसम ख़राब था, तो मैंने सोचा मौसम ख़राब है, कहीं जाने का कोई सोचने का फ़ायदा ही नहीं है। और आज हमने, हम वैसे ही सुबह लेट उठे, नाश्ता वगैरह हम लोगों ने किया और उसके बाद मशीन लगा ली। मैंने कहा चलो कपड़े धो लेते हैं, यहाँ तो कपड़े भी नहीं सूखते हैं, चारों तरफ कपड़े ही कपड़े टांग रखे हैं, बिल्कुल भी नहीं सूखते हैं। जितने को थोड़ा सूखते हैं, सूखते हुए टाइम लगता है, उतने को बाहर डालो तो थोड़ी बूंदाबांदी हो जाती है, एकदम से भीग जाते हैं। तो हमने सोचा चलो आज ऐसा करते हैं, आज घर पे ही रहते हैं, कुछ अच्छा बनाते हैं और recipe एक शेयर कर लेते हैं, वीडियो बना लेते हैं घर पे बैठे बैठे ही। तो हम लोगों ने मशीन लगा दी। मेरी सिस्टर भी यहीं आ गई थी रात में, उनका रूम है एक्चुअली केल्टी साइड यहाँ है, तो वो भी इधर ही आ गई थी रात में और वो जीजा जी भी मेरे इधर आ गए थे। हमने कहा चलो कपड़े धो लेंगे, तो कपड़े धोने को हमने अभी डाल रखे हैं। और उसके बाद अभी हमने क्या देखा, बारह बजे के बाद मौसम हो गया है बिल्कुल साफ़। साफ़ तो नहीं, मतलब बादल हैं, बारिश बिल्कुल बंद हो चुकी है। तो हमने कहा पता नहीं हमारे साथ क्या हो रहा है। परसों सुबह साफ़ था, जब हम निकले तो बारिश हो गई और आज हमने सोचा सुबह मौसम ख़राब है, हम नहीं जाएंगे, और अब मौसम साफ़ हो गया। तो अब तो कोई मतलब ही नहीं बनता जाने का, क्योंकि मशीन में कपड़े डाल रखे हैं और अभी तैयारी वगैरह कुछ नहीं की है। और अब मैं जो है recipe शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ ब्रेड पकौड़ा की। तो चलिए कल देखते हैं। वैसे नेट पे देखा था शायद कल मौसम, सैटरडे संडे मौसम साफ़ है।
तो चलिए तब की तब देखेंगे। मैंने सोचा चलो आज वीडियो बना लेते हैं, घर पे ही वीडियो बना लेते हैं और मैं आप लोगों के साथ ब्रेड पकौड़ा की जो है recipe शेयर करती हूँ। और मैंने कहा चलो रूम भी आपको दिखा देती हूँ जहाँ मैं रहती हूँ, क्योंकि आप लोग मेरे साथ जुड़े हैं, मुझे अच्छा लगता है जो मैं, जहाँ मैं जाती हूँ, जो मैं करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ शेयर करना। तो मैंने कहा चलो रूम भी दिखा लेती हूँ, recipe भी शेयर कर लेती हूँ। और मेरी कुछ ड्राइंग्स थी, पेंटिंग्स एट्थ नाइन्थ टेंथ की, जो मेरे पापा ने, मेरे भाई ने बहुत अच्छे से संभाल के रखी थी, वो मुझे मिल नहीं रही है, उन्होंने कहाँ रखी है। तो एक दो मैं आपको दिखाऊंगी, वो पापा ने फ्रेम की है, तो जब मैं आपको रूम दिखाऊंगी तभी दिखाऊंगी। पापा ने उसी टाइम की फ्रेम करके रख दी है कि, और उसके बाद जो बाकी है वो मुझे मिल नहीं रही, मिलेगी तो मैं ज़रूर दिखाऊँगी। तो चलिए फिर फटाफट से बनाते हैं ब्रेड पकौड़ा। तो ये जो आलू है ये मैंने बॉईल करके रख दिए थे, तो मैं सबसे पहले इनको कद्दूकस कर लूँगी। सारे आलूओं को मुझे कद्दूकस करना है। और जो तेल है मेरे पास सरसों का था, तो वो मैंने पहले ही चढ़ा दिया है जलने के लिए, नहीं तो फिर बाद में उससे स्मेल आती है। तो पहले मैं तेल को अच्छे से जला लूँगी और उसके बाद गैस बंद कर दूँगी। तो आलूओं को जो है मैंने कद्दूकस कर लिया है और ये ले लिया है मैंने बेसन। इसको मैंने अच्छे से छान लिया है क्योंकि आजकल बरसातों में इसमें कीड़े वगैरह होने का डर रहता है। तो बेसन छान लिया है, उसमें डाल दिया है नमक, हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी लाल मिर्च, हल्का सा नमक मैंने डाला है। तो बस इन सबको अच्छे से मिला के इनका, इसका जो मुझे है पतला सा बिल्कुल पेस्ट बनाना है। तो एकदम मैं सारा पानी नहीं डालूंगी, थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी डालूंगी, क्योंकि एकदम अगर हम सारा पानी डाल देंगे तो इसमें गिटलियाँ सी बन जाएगी और फिर अच्छे से वो हम फेंटी नहीं जाएगी। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाते रहेंगे। तो इतना पतला हमें जो है टेक्सचर इसका चाहिए, क्योंकि हमें जो ब्रेड, जो पकौड़े हम बनाएंगे इसमें डिप हमें करने हैं, इसकी कोटिंग हमें उसमें करनी है। तो मैंने ये एक प्याज ले लिया है मीडियम साइज़ का और इसे मैं बारीक बारीक चॉप कर लूँगी और इसे हम डालेंगे आलू में जो हम स्टफिंग अपनी तैयार करेंगे। तो प्याज को मैंने अच्छे से बारीक बारीक काट लिया है। तो ये वो आलू है जो मैंने कद्दूकस कर लिए थे, इसमें मैं प्याज डाल दूँगी। अदरक लहसुन मैंने इसमें, अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने पहले इसमें डाल दिया था, तो प्याज डाल दी है और नमक डाल दूँगी और थोड़ी सी लाल मिर्च, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला, जीरा मसाला जो आप डालना चाहें अपने स्वाद के अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं। तो बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, बहुत अच्छे से इनको मिलाना है और इसका जो है एक डोसा तैयार कर लेंगे हम। तो उसके बाद जो ब्रेड है आप कोई भी ले सकते हैं। तो तेल को मैंने बंद कर दिया है क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था। तो अब दोबारा से मैंने गैस को जला दिया है क्योंकि अब जो है हमारा सब कुछ तैयार है तलने के लिए। तो बस मैं ये जो ब्रेड है, ब्रेड का जो एक हिस्सा है उस पर अच्छे से ये जो हमने बनाई है स्टफिंग, इसको अच्छे से कॉर्नर कॉर्नर तक हम लोग लगा लेंगे। आप चाहे तो हाथ से लगा सकते हैं तो या स्पून से लगा सकते हैं। तो जैसे मैं भर रही हूँ इस तरीके से पूरी ब्रेड को हम अच्छे से भर देंगे। और उसके बाद अब इसे चाहे तो दो हिस्सों में कर सकते हैं, चाहे ऐसा तिरछा काट सकते हैं। तो मैंने जो है ब्रेड के चार पीस किए थे इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं। तो इस तरह से अच्छे भी लगते हैं और इजी भी हो जाते हैं। अगर किसी को कम खाना हो तो ठीक रहता है इस तरीके से। तो चार हिस्से कर दिए थे। इस तरीके से मैं सभी ब्रेड को स्टफ़ करके काट दूँगी। तो बस सभी ब्रेड ब्रेड जो है मैंने सबको स्टफ़ करके काट दिया है और अब आप बारी आती है इसको फ्राई करने की। तो बस जो हमने पेस्ट बनाया था उसमें डुबो डुबो के आ, मैं जो ये स्टफिंग करके ब्रेड रखी है इसे डाल दूँगी और सारी ब्रेड्स पहले मैं इसमें डाल दूँगी जितनी आएगी चार पाँच और उसके बाद इन्हें अच्छे से हमें सेक लेना है। मीडियम आंच पे मैं जो है ये सारा काम कर रही हूँ क्योंकि अगर हम फ्लेम को हाई रखेंगे तो ये जल जाएँगे और फिर बाहर से जले जले से होंगे क्योंकि इस पर बेसन जो है बहुत पतला है। तो बस इस तरीके से जिस जब एक तरफ़ से अच्छे से ब्राउन हो जाएँ तो हम इनको पलट देंगे। तो अच्छी तरह से एक तरफ़ से गोल्डन ब्राउन सा कलर आ जाए, उसके बाद आप इन्हें पलटें। मीडियम आंच मैंने रखी है। तो बस इस तरीके से ये देखिए ये हो गए हैं और बहुत क्रिस्पी से ये जो बने हैं क्योंकि बेसन जो है हमने थोड़ा पतला रखा है, ज़्यादा थिक बेसन रखते हैं तो ये फिर सॉफ्ट सॉफ्ट बनते हैं, हमें ये क्रंची से बनाने थे। तो बस मैं इन्हें अब तेल से निकाल दूँगी, ये हो चुके हैं। और इसी तरीके से मैंने सारे जो है बना लिए थे, जितने भी बने थे। एक ब्रेड से हमने बनाया था, एक पूरी ब्रेड हमने यूज़ की थी। तो बस इस तरीके से मैं सारे जो है बना लूँगी और अच्छे से जब ये सिक जाएँ तो इनको दूसरी तरफ़ पलट के गोल्डन ब्राउन होने के बाद इनको निकाल लेंगे। तो ये हमारे ऑलमोस्ट तैयार ही है। तो चाय भी मैंने दूसरी तरफ़ चढ़ा दी है तो चाय भी हमारी बन चुकी है। तो बरसातों में यही मज़ा है स्नैक्स खाने का, पकौड़े हो, चाय हो और कोई भी तली भुनी चीज़ें हो, अच्छी लगती है। तो ये है वो रूम। जैसे ही हम डोर से एंटर होते हैं तो ऐसी एक गैलरी सी आती है पतली सी और उसके बाद सबसे पहले आता है ये रूम, ये लिविंग रूम है। तो दो रूम यहाँ है, ये पुरानी अकोमोडेशन है पर ये बड़े बड़े रूम है, बहुत अच्छे हैं खुले खुले हैं, स्पेसियस है। तो ये जो है, ये है वो ड्राइंग जिसकी मैं बात कर रही थी, ये मैंने टेंथ क्लास में बनाई थी, इस पर नाम भी अपना मैंने लिखा है। तो ये बहुत अच्छी बनी थी उस टाइम। तो ये है, ये मैंने इलेवेंथ में बनाई थी, ये मैंने शौक़ से बनाई थी, प्लस वन में मेरे पास ड्राइंग नहीं थी। तो ये मनी प्लांट है, एक पापा ने लगा रखा है और इसी वॉल पे है पापा मम्मी की फ़ोटो। तो गैलरी में मशीन रखी है, तो ये टॉयलेट और बाथरूम है और गैलरी के बिल्कुल सामने जो ये डोर है इसके अंदर है किचन। काफ़ी ठीक है, मतलब इतना किचन काफ़ी है। तो ये है किचन। आजकल ये सारा तहस नहस हुआ है क्योंकि मम्मी काफ़ी टाइम से गांव में है। तो ये दूसरा रूम है। तो यहाँ बच्चे कंबल में लिपट कर बैठे हैं क्योंकि यहाँ ठंड है, मैंने आपको बताया था, ये कार्टून देख रहे हैं। तो बस इस तरह के ये जो दो रूम है बड़े बड़े हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और ये जो मैंने आपके साथ ब्रेड पकौड़ा की recipe शेयर की है ये भी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।